नमस्कार, Cotton Complex Morning Concall में आपका स्वागत है, आज 26 मईए, सबसे पहले अगर इंटरनेशनल मार्केट की बात करें तो सेंटिमेंट थोड़े खराब जरूर हुए हैं, यूएस और चाइना के बीच में होंग को लेके जो टेंशन बढ़ा है, उसके चलते हमें लगता है कि Cotton के प्र इस वक्त डेट कर रहे हैं, अपडेट ये भी है, CIA has raised cotton export estimate on a weak domestic currency, कि जिस जंग से हमने रुपए में गिरावट आती भी देखी है, कही ना कही इसका एक benefit एक्सपोर्स को मिलेगा, जहां CIA ने कहा है कि करीबन 42 मिलियन बेल के जगा पे 47 मिलियन बेल करन्सी में रह सकती है, जिस जंग से हमने currency में weakness देखी, ये कही ना कही cotton को prices को support करना चाहिए, आज के trade setup के अगर बात करें तो international factor positive है, CIA का जो update है, वो positive है, जो कही ना कही cotton के prices को आज एक positively trade करता होगा देखेंगे, सुकुरार के session के बात करें, तो 1.5% की गिरावट के बाद 15740 के करीब cotton को हमने fresh selling के चलते गिरावट आते वे देखी, वहीं कपास के prices में भी हमने 50% की गिरावट आते वे देखी और 980 के करीब prices में more आता होगा दिखाई दिया, वहीं cotton seed oil cake में एक अच्छी खासी तेजी हमने कवाते वे देखी और prices long liquidation के चलते 1964 के करीब 1.5% की गिरावट के साथ market के अंदर करीबन हमने 2.2% की गिरावट आते वे देखी, वहीं cotton seed oil cake में हाई में हमने 220 का लेबल भी छूते वे देखा बट उसके बावजूर हमने करीबन 4.5% की गिरावट आते वे देखी prices के अंदर, वहीं कपास में भी 1% की गिरावट रही, तो आज के अगर trade setup की अगर 10 के उपर नहीं निकलता है, लेट से 2020 के उपर नहीं निकलता है, prices एक सीमी दायरे में ही trade करेंगे, वहीं अगर hourly chart की अगर बात करें, तो 1950 का 200 day moving average है, market इस levels को hold करता हुगा दिखाई दे सकता है, तो आज के session में market अगर 2000 के उपर निकलता है, तो ही हमें buy करना है, otherwise 1910-1915 तक का support मिलेगा, उस support पे हमें वापस buy करना है, 1870 के stop loss से, जो फिर से 2000-2020 तक का level दिखा देगा, तो cotton seed oil cake में आज ध्यानर के trade कीजिए, prices important support 1950 के उपर maintain है, 2020 के उपर जाने पे ही हम एक अच्छी तेजी देख पाएंगे, otherwise 1910 के drop पे हमें fresh buy करके चलनी चाहिए, जो फिर से 2000 तक क level दिखा सकता है, धन्यवर